Hello everyone, welcome back to our channel Yash sir's charismatic chemistry. आपका हमारे चैनल पे स्वागत है। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमने blood group टाइप कर लिया था और मैंने लास्ट वीडियोस में कैसे दूसरे टाइप ब्लड टाइप को हमने एक्सेप्ट नहीं करते उसका रीज़न भी बोला था कि antigen एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स बन जाता है, that's why blood transfusion fail हो जाता है। सो, आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो है Rh factor. Rh factor आप लोग ऑलरेडी सुन रहे हैं, कैसे आप लोग ऐसे Rh factor करके नहीं सुनोगे, A positive, B positive, A minus, तो ये जो आप प्लस माइनस करते हो दैट्स द प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ Rh factor होता है। अब क्या होता है Rh factor वो देखते हैं। Rh is the most complex of blood group system, ये ज्यादा कॉम्प्लेक्स होता है। कैसे? Rh factor is an antigen protein present on the surface of the RBCs in the human beings. Uh, it was first discovered by the Landsteiner and Wiener in 1914 on the surface of RBCs of Rhesus monkey, एक टाइप की मंकी है। So it is called as a Rh factor and also called as a D antigen. आप जब पढ़ोगे बहुत सारे रिसर्च पेपर्स किसी का तो उसमें वो लोग D antigen ही लिखते हैं। इसके अलावा और फैक्टर भी होते हैं जैसे स्मॉल ई, ई, सी, ऐसे और भी होते हैं, लेकिन हमारे कंसिडरेशन में होता है डी वाला factor. Person having Rh factor D antigen, D is an antigen, are called as Rh positive and those lacking D antigen are called as the Rh negative. समझाता हूँ, ये इमेज देख लीजिए पहले मेरे पास है कि देखिए ये आपके नॉर्मल आरबीसी है, यहाँ पे नॉर्मल आरबीसी है, ए माइनस लिखा है इसको। ए माइनस से क्या मतलब होता है कि इसके पास जो Rh factor है दैट इज मिसिंग, एब्सेंट, ठीक है, इतना आप लोग ध्यान रखेंगे। सो देखिए ये जो ए है antigen, ये ए antigen है, यहाँ पे मार्क किया। अब देखिए बाजू में यहाँ पे फिर से आप लोग देख सकते हैं ये सेकंड वाला आया है that is Rh positive, मतलब क्या ये जो है Rh factor है देखिए, और D antigen बोल सकते हैं इसे। तो आप लोग को मैंने लेकिन पहले स्मार्ट बच्चों के लिए पहले ही बता दिया है कि ये सिर्फ आपको डी में ही नहीं रुकना है, और भी रहते हैं, लेकिन हमारे को बताया जा रहा है डी। तो आप लोग लेकिन neet के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो अगर क्वेश्चन आता है कि there is only D factor which is Rh factor, तो no, that is wrong answer. आप सोचोगे कि आप बहुत सही तोड़ के आए हो आंसर क्योंकि ए बी और ए बी ओ ही जानते रहेंगे बच्चे, लेकिन आप डी भी जानते हो, ऐसा कुछ नहीं है, बच्चे ई और कैपिटल ई भी जानते हैं, सी ऐसे करके भी जानते हैं, ठीक है। अगेन देखिए बी माइनस मीन्स इसकी सरफेस पे वो जो हमारा Rh प्रोटीन antigen है, what is Rh factor, ये एक antigen है जो प्रेजेंट रहता है।
ठीक है, अगर नहीं रहेगा तो माइनस बोलेंगे, रहेगा तो प्लस, सिंपल एज दैट। तो आज से आप लोग जाओगे कि जान जाओ कि बी पॉजिटिव बोलते हैं तो कुछ लोग बोलते हैं I am B positive, तो इसका मतलब क्या, उनके antigen कौन कौन से, एक बी है और एक डी है, बी एंड डी, ठीक है, ये ध्यान रखना है आप लोग को। अच्छा, इसके पहले अच्छा आगे चल के बात करेंगे। Rh antigen, Rh और D antigen induces a strong immunogenic response when introduced into Rh minus individual. एक है जिसके पास वो उसका ब्लड समझिए ए प्लस है, जब ए प्लस में ए माइनस वाले का ब्लड, दोनों ए ए ही है। अब देखिए आपको ए बी ओ से ऊपर उठना है, ठीक है, यहाँ सिंपल था, प्लस माइनस नहीं बताया। अब आपको जो अप्लाई होता है रियल लाइफ में वो होता है Rh factor के साथ, ठीक है। सो ए प्लस वाले को अगर ए माइनस का ब्लड दोगे तो इसमें दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। So when introduce Rh minus और सॉरी ए माइनस वाले में ए प्लस वाले को डाले क्योंकि इसका antigen प्रेजेंट है। Rh blood group is an important factor in blood transfusion. Blood, what does blood transfusion means? Transfer of blood from one person to another plus person, and is involved in haemolytic disease of newborn. इसको देखिए HDN, haemolytic disease in newborn करके याद रखना होता है, ठीक है। हीमोलिटिक मतलब क्या, आपके आरबीसी को ब्रेक कर देता है, breaking, breaking of RBCs, that is haemolysis means तोड़ना और डिजीज है, which is also called as the erythroblastosis fetalis. Fetalis का मतलब होता है फीटस जो पेट के अंदर है, ठीक है। Destruction of erythrocyte, what is erythrocyte? RBC of the foetus. It occurs when an Rh minus mother conceives Rh positive foetus, ठीक है। क्या होता है इसे बता लेते हैं, मेरे पास डायग्राम भी है, नो डाउट आपको वहां से ही बता दूंगा। देखिए एक कोई माँ है जिसका ब्लड Rh माइनस है, मतलब समझिए ए माइनस है। अब ये बेबी ये, ये क्या पहले करती है, मीट करती है मेल से जो पॉजिटिव है, ए पॉजिटिव ही ले लेते हैं। लेकिन अब जो बेबी कंसीव हुआ है माँ के वॉम में, माँ ए माइनस है, बेबी ए प्लस है, तो अब क्या होगा, ये दिक्कत भरा है, इसमें बेबी की डेथ होने के चांसेस हैं, इवन मॉम के डेथ के भी चांसेस हैं, कॉम्प्लिकेशंस बहुत है इसमें। आपको सिंपलिस्टिक बताया गया है, बहुत सिंपलिस्टिक बताया है, ये एक तरह का हुआ। दूसरा क्या होता है, कभी कभी, अच्छा वो पहले हम कंप्लीट कर लेते हैं, फिर R H positive RBCs, R H positive RBCs from the foetus may enter the mother circulatory system during child birth. बच्चा जब होने वाला है, पैदा जस्ट होने वाला है, तो उसके बाद मतलब जब वो कंसीव करता है बेबी, उसके बाद नाइन मंथ के अराउंड ये बात हो रही है, ना कि पहले दूसरे मंथ के around, causing her to produce anti R H antibodies. क्या होता है, अब ये जो बेबी का जब बर्थ होने वाला था ना, तो सर्कुलेटरी कभी कभी ब्लड ना एक्सचेंज होता है, सॉरी फीटस और इसमें फीटस और माँ के अंदर प्लेसेंटा, समझिए माँ है और ये बेबी प्लेसेंटा से अटैच है, ठीक है, तो यहाँ से ब्लड एंटर करता है माँ के सर्कुलेटरी सिस्टम में, तो माँ के पास माइनस है, मतलब क्या antigen एब्सेंट है, वहीं बेबी के पास दोनों antigen है। तो क्या होता है, माँ का ब्लड जो है, मॉम का इम्यून सिस्टम रिस्पॉन्स करता है कि अरे ये कौन आ गया हमारी बॉडी में जो ये लेके आ रहा है, तो ये क्या एंटीबॉडीज बनाता है, और ये एंटीबॉडीज क्या करते हैं, इस आर एच antigen, antigen को मार देते हैं। तो ये तो जो सर्कुलेटरी सिस्टम में घुसे थे, लेकिन क्या करता है, अब हमारा इम्यून सिस्टम यहीं नहीं रुकता है, वो जाता है इस चीज की जड़ तक कि ये आ कहाँ से रहा है, और जब वो इसका मेमोरी मेमोरी मतलब पूरा डुप्लीकेट करता है, वो एंटर करता है फीटस में। अब वो एंटीबॉडी एंटर करता है फीटस में। तो ये सिस्टम आपको ध्यान रखना है। अब आगे पढ़ते हैं आगे की story. As a result, subsequent Rh positive fetus will be exposed to Rh anti Rh antibodies. Anti Rh मतलब जो Rh factor के अगेंस्ट में है, ध्यान रखिए, क्योंकि माँ के पास तो नहीं था, तो वो क्या समझते कि बाहर से कोई antigen आया है जो माँ की बॉडी को हार्म कर सकता है, लेकिन उनको पता नहीं चलता कि ये अपना ही बेबी है, produced by the mother which results in HDN। तो उसका क्या होगा, ये क्या करता है, तो ये आरबीसी को डिस्ट्रक्ट करता है, मारना शुरू कर देता है, क्योंकि आरबीसी के सरफेस पे antigen है ना। Why does it kill RBC? Because antigen is on the surface, अरे protein is on the surface of RBC. In order to prevent HDN, अगर बचाना है तो देखिए क्या स्टेप है। RH minus mother is injected with anti RH antibody, anti RH antibody already during all the pregnancies carrying RH positive foetus. देखिए क्या होता है। अब हमने क्या बोला था, इम्यून रिस्पॉन्स ट्रिगर होता है। ट्रिगर में क्या होता है, एक तो होता है कि पहले बोलते हैं ना हम लोग कि प्रोड्यूस होते हैं, उनको पहले सिग्नल जाता है, सिग्नल के बाद प्रोड्यूस होते हैं, फिर मल्टीप्लाई बहुत तेज से होते हैं, फिर मेमोरी क्रिएट करते हैं, तो इसमें क्या होता है, ये लोग बहुत दिक्कत चीज़ है कि मेमोरी क्रिएट हो चुकी है माँ के उसमें ये Rh की। तो इससे अच्छा क्या करते हैं कि अगर दिख रहा है ब्लड टेस्ट मालूम मांगते हैं मॉम का प्रेगनेंसी के पहले या प्रेगनेंसी जब अश्योर हो जाती है कि ब्लड टेस्ट करवाइए, तो ये ब्लड टेस्ट में मालूम पड़ जाता है कि दोनों के कौन से ब्लड फैक्टर हैं। तो वहां से मालूम पड़ा कि Rh माइनस मॉम है और जो डैड या किसी फीटस का पता चल जा रहा है कि पॉजिटिव है, तो यहाँ पे मॉम की बॉडी में जो एंटीबॉडी है, एंटी Rh बॉडी बोल सकते हो, एंटी Rh जो हमारा एंटीबॉडी है, ये इंजेक्ट कर देते हैं। समझिए, हाँ, बेबी में से ट्रांसफर होते हैं दस एंटीबॉडी, तो हम दस antigen, सॉरी मैं क्या बोल रहा हूँ, दस antigen जब नौवें महीने गए, तो उसके पहले हमने क्या कर दिया बॉडी में, ये पहले से इंजेक्ट कर लिया, जो समझिए पंद्रह बीस होंगे। तो क्या होता है, इससे फुल फुल फ्लेज्ड ट्रिगर नहीं होता इम्यून सिस्टम, जो ये मैं बताया था प्रोड्यूस होना, मल्टीप्लाई होना, मेमोरी, ये हो नहीं पाता। ये सिर्फ रहता है बैठा, तो जो आए हैं बस उनको मारेगा, जो आए हैं दस उनको मारेगा। समझ गए आप लोग बात? ये बात आप लोग को ध्यान रखना कि ऑलरेडी मम्मी को इंजेक्शन दे दिया जाता है, ठीक है। तो ये अलग अलग स्टेज पे देते हैं, तो ये आप लोग को चीज़ याद रखना है कि डॉक्टर कब देते हैं। इसलिए ये चीज़ आपका ये जो चैप्टर है ये आपको बहुत पैसे मार्केट में दिला सकता है यू बिकम. और ये टॉपिक में और भी जानना होगा, लेकिन आप यहीं से एक्सपर्ट बनना शुरू कर सकते हो। जैसे मैंने बहुत सारी वीडियोस में बोला कि डॉक्टर को ऑब्जर्वेशन बेस्ड होना चाहिए, देख के पेशेंट को समझना चाहिए, रिपोर्ट्स को देख के तुरंत समझना चाहिए कि लिंक कहाँ है इसका, वरना कुछ और डिजीज थी, ट्रीटमेंट किसी और की चालू हो जाती है, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखना है आप लोग को कि क्या हो रहा है वहीं पे। तो ये सिंपल चीज़ हो गई। अब बेबी के अंदर क्या होगा, अब यहाँ से माँ का एंटीबॉडी एंटर नहीं होगा, अब बेबी प्रोड्यूस हो जाएगा, सिंपल, कुछ भी दिक्कत नहीं थी। तो इसी को बोलते हैं कि आपकी बॉडी में इंजेक्ट कर दिया जाएगा। अब मैं जो चीज़ बोल रहा था कि सेकंड फैक्टर, ये सिर्फ Rh फैक्टर से नहीं होता है। कभी-कभी अगर मदर, सेकंड केस में बताता, अगर मदर ओ है, अब बेटा किसी और blood group का है, जो फीटस या बेटी किसी और blood group की है, तो ये जब होता है ये भी ये डिजीज करने के लिए कैपेबल होता है, ठीक है। और तीसरी केस क्या, जो ब्लड ट्रांसफ्यूजन होता है ना, फीमेल अगर बर्थ देने तो ब्लड लॉस बहुत होता है, तो उस टाइम पे गलती से अगर गलती से अगर ये सब दे दिया जाए, जो Rh माइनस को Rh पॉजिटिव दे दिया जाए, तो आप लोग को बहुत दिमाग, मॉम को बहुत सिवियरिटी हो जाएगी, तो बेबी और मॉम दोनों को दोनों को चांस होते हैं कि वो दोनों सकम हो सकते हैं डेथ के लिए। तो ये सब केसेस भी पॉसिबल हैं। आपकी बुक में सिर्फ और सिर्फ Rh फैक्टर का थोड़ा सा बताया गया विदाउट डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन, तो आपको ये याद रखना है, ठीक है। तो ये, ये चीज़ को होता है। अगर मैं समझो यहाँ पे दस बोल रहा था, लेकिन ये जब प्रोड्यूस करता है ना हमारा मेमोरी वाला, ये लैक्स में प्रोड्यूस कर देगा, लैक्स में, ठीक है। तो इसमें आप देखिए ये पूरे एंटर करते रहेंगे, आपके पूरे सोर्स तक जाएंगे, इसलिए ये फुल फ्लेज्ड इम्यून रिस्पॉन्स को दबाना होता है। चलते हैं, तो आपको एक डायग्राम दिखाना था मुझे, एक सेकेंड, ये देखिए यहाँ पे पूरा डायग्रामेटिक है कि Rh माइनस मदर है, बेबी जो प्रोड्यूसर है वो Rh पॉजिटिव है, ठीक है। अभी क्या करती है ये देखिए ग्रीन में दिखा रहे हैं कि anti Rh antibody produce होगी मौके एंड प्रोड्यूस्ड अपॉन ये थर्ड स्टेज में देखिए anti Rh remains in mother circulation and cross the placenta. अब ये प्लेसेंटा में जाएंगे मारने के बाद, और ये देखिए प्लेसेंटा यहाँ पे कनेक्टेड है। मैटरनल एंटी, मैटरनल मतलब मॉम का, anti Rh antibodies attack and destroy fatal Rh positive blood cells and foetus becomes haemolytic. उसका जो रहता है उसका Rh हमें, अरे आरबीसी डिस्ट्रॉय होता है। वहीं पे अब ट्रीटमेंट देखिए उसका कि फर्स्ट स्टेज में क्या होगा कि mother injected with R H O D immune globulin during pregnancy, pregnancy के दौरान ही दे दिया उसे। अब क्या होगा सेकंड देखिए यहाँ से same R H minus R H positive है, तो ये देखिए अभी ग्रीन के बजाय हमने पर्पल कर दिया कि हमने खुद से डाले, इम्यून रिस्पॉन्स को ट्रिगर नहीं होने दिया। R H positive red blood cell enter into mother's circulation, same second stage same है। देखिए अब anti R H antibody binds and inactivate the fetal R H anti before they stimulate immune response in mother, तो इम्यून रिस्पॉन्स को सप्रेस कर देते। समझ गए आप लोग? मस्त चीज है, हमारी बॉडी बहुत खतरनाक चीज है। पढ़ने जाओगे तो लाइक आज आपको बता दूं कि ऐसे बहुत सारे फैक्टर लाइक ब्रेन की मिस्ट्री, ब्रेन की वर्किंग की मिस्ट्री, साइकोलॉजी और ये सब जो चीज़ है, ये साइकेट्रिस्ट जो रहते हैं, ये सब का काम जो है तो इतना खतरनाक है ना कि एकदम फुल ऑफ की क्या है चीज़ें अभी भी डिस्कवर कर रहे हैं कि ये ऐसे काम होगा। मेनी प्रिजम्पशंस आते हैं कि कहीं कहीं तो बोलते हैं कि आप और हम वर्चुअली जुड़े होते हैं, भले मैं आपको टच नहीं कर रहा लेकिन मैं आपसे कनेक्टेड हूँ ब्रेन लिंक के थ्रू। आप कभी भी सुनना, टॉम बॉर्डन के लिए उसमें न्यूरोलॉजिस्ट आए थे, वो क्या क्या बोलते हैं कि ट्रीटमेंट, वर्चुअल वर्ल्ड की ट्रीटमेंट और वो सब रिलेटेड लाइक नेक्स्ट फील्ड है ये सब। So full of mysteries and full of like excitement से भरा हुआ हमारा बॉडी ही सिर्फ, हम स्पेस में कहाँ खोज रहे हैं, हमारी बॉडी बहुत खतरनाक है। सेकेंडली कैंसर, कैंसर कैसे होता है कि हमारी खुद की सेल बहुत ज़्यादा मल्टीप्लाई हो जाने लगती है, सेल के मल्टीप्लिकेशन, लेकिन अभी तक इसको रोकने के हम लोग प्रोसेसेस सोच नहीं पाए कि हम लोग इसे पहले स्टेज पे इसे वैक्सीन दे देते हैं तो क्योर हो जाता है। कैंसर के लिए ऐसा क्या करें कि ये जो सेल का रेट है प्रोडक्शन का, स्टार्टिंग में ही हम पकड़ पाए, इसे इनहिबिट कर पाए, इंटरवेंशन कर पाए। तो अर्ली स्टेज में ये सब नॉर्म आ चुका है। अर्ली स्टेज में जैसे आप पकड़ लेते हो, मतलब स्टेजेस होते हैं वन टू थ्री ऐसे W H O certified stages हैं, तो फर्स्ट स्टेज में तो आपको बचा सकते हैं कि because they have found the जो इम्प्रॉपर सेल्स हैं। लेकिन फिर भी कैसे कोई सेकेंड थर्ड स्टेज से भी क्योर कर सकता है, तो उसमें एक ही एक ही ऑर्गन ट्रांसप्लांट या सर्जरी यही सब करते हैं, विच लुक वेरी बैड। तो लेकिन कैंसर से अभी मिस्ट्री से भरी है कि आप कैसे किसी को ही बचा सकते हैं। लाइक ये हार्ट अटैक का तो इतना भी नहीं होता ना कि मतलब बच सकते हैं इंसान। 95%, 95 टू 96% रिकवरी होती है बाईपास सर्जरी की। लेकिन स्टिल कैंसर वाला आज भी अगर किसी के घर में कुछ सुन जाए, किसी के मतलब मैं ये नहीं बोला, मैं मेडिकल मतलब बोलते हैं ना स्टूडेंट्स बनोगे आप लोग फ्यूचर की, इसलिए बोल रहा हूँ कि जब भी इंडिया में किसी को भी मालूम पड़ता है लाइक तबाही आ जाती है। Let it be Bollywood stars ले लो, मैं सिर्फ इसलिए एग्जांपल ना कि तिनके से लेके ताज तक सबको कैंसर ने परेशान किया है, ठीक है। तो ये बहुत डेंजरस चीज़ है, लेकिन ये मिस्ट्री जो सॉल्व कर देगा जिस दिन, सो हमारे पास ऐसा नहीं कि सारे प्रॉब्लम्स खत्म हो जाएंगे, लेकिन नेक्स्ट प्रॉब्लम कुछ और बड़ी होगी, कुछ और इंटरेस्टिंग होगी, ये सब प्रॉब्लम्स हम लोग ऊपर उठ चुके होंगे। चलते हैं चैप्टर की तरफ अब। आ, ये देखिए, ये क्वेश्चन का आंसर फर्स्ट वाले का बहुत इंटरेस्टिंग है। आप लोग इसका आंसर प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में प्लीज़ बोल रहा हूँ, क्योंकि एटलीस्ट ये आपका काम है, फिर भी हमें प्लीज़ बोलना पड़ रहा है कि आप इसका आंसर करके दिखाइए फर्स्ट वाले का। सेकंड वाले का मैं बोल लेता हूँ कि आंसर क्या होगा कि what is Mrunmayee is called the universal, universal blood, देखिए universal blood donor, acceptor sorry, अच्छा एक्सेप्टर ए बी है, लेकिन अब मैं बोला था रियलिटी में आपको देखना है कि प्लस और माइनस के फॉर्म में, तो ए बी प्लस है जो सबसे ब्लड ले सकता है, सबसे, नो टेंशन नो हेजिटेशन। इसका रीजन आप मुझे बताओगे, फटफट से कमेंट करिए इस इस वीडियो में और इंगेज रखिए खुद को। इसमें शर्म की क्या बात है, थोड़ा सा टास्क रहता है लाइफ में भी। इफ ये मालूम है ये लॉकडाउन में आप लोग को ऐसे वीडियो फ्यूचर में भी चले, लेकिन लॉकडाउन के पीरियड में आ, कुछ भी प्रोडक्टिव बहुत नहीं हुआ है। This was the time to excel upon everything. आपको लाइफ में बहुत एक्सेल करना था लेकिन नहीं कर पाई, गवर्नमेंट मिस कर दी चांस। ऑलरेडी चार पाँच महीने जब मैं वीडियो प्रोड्यूस करना, इसके बाद जब भी आप फ्यूचर में देखें ऑलरेडी चार पाँच महीने मतलब 150 डेज का डायरेक्ट लॉस हुआ सबकी लाइफ से। वहीं पे सबको स्किल और नॉलेज को गैदर करके अपने ब्रेन को वापस से बच्चे के ब्रेन जैसा वापस बना तो नहीं सकते, लेकिन वैसा क्यूरियस बना सकते थे, you know apart from gaming. ठीक है, गेमिंग इज एन एडिक्शन, जहीं जहाँ पे गेमिंग आपका ब्रेन बढ़ाती है वहीं पे गेमिंग एडिक्शन आपके बॉडी को, हेल्थ को ख़राब करती है। But everyone, everyone including YouTube, social media, parents, सब लोग ये मार्क मिस कर दिए कि ये पीरियड यूज़ किया जा सकता है। तो इसलिए मैं आपको प्रेशराइज कर रहा हूँ कि प्लीज़ एटलीस्ट थोड़ा सा तो सुनिए और कमेंट में इसको दो मिनट का एंगेजमेंट दिखाइए कि आप इसमें एटलीस्ट सोचें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा फिर भी।
अब कॉमन डिजीज के बारे में हम करने वाले हैं। ये चैप्टर अगर कोई बोलते हैं ना झोला छाप, झोला छाप डॉक्टर किसको बोलते हैं? वैसे डॉक्टर जिन्होंने डिग्री नहीं ली है, डिग्री नहीं ली है लेकिन दवा देना शुरू कर देते हैं। सो, ये बहुत हार्मफुल होते हैं। आ, आप लोग भी अवेयर रहिए, डिग्री भी फेक लगा सकते हैं अपने, ये नहीं कि आपने नोटिस बोर्ड पे बी ए एम एस लिख दिए तो बहुत, या बी ए एम एस, मैं बोल रहा हूँ ये ज़्यादा है हमारे इंडिया में, इसलिए अभी M B B S, M B, M B B S, M D के पास भी आप जा सकते हो, लेकिन कई बार डॉक्टर्स फेक डिग्री यूज़ करते हैं। सो, उनको कुछ भी क्वेश्चन, जो लोग क्वेश्चन पूछने में बहुत ज़्यादा इरिटेट हो रहे हैं या डिग्री कोई प्रॉपर उनकी टंगी हुई नहीं है, क्योंकि आजकल बहुत पॉसिबल है वहाँ पे किसी और डॉक्टर के नाम पे नाम चेंज कर अपना फोटो लगा दो, बहुत सारे पॉसिबल है। तो वो लोग क्या जनरली जानते हैं कि यही सब डिजीज़ के बारे में जानते हैं, कॉमन डिजीज़ के बारे में जानते हैं वो लोग, और इसी के थ्रू वो लोग अपने लिए पैसा कमा पा रहे हैं सोसाइटी में। ये कैसे क्रैक करे गवर्नमेंट की, तो गवर्नमेंट अगर ऐसे लोग को पाती है ना, बहुत सीवियर पनिशमेंट देती है। आपको लॉ में पता नहीं है, इनको लाइफ इंप्रिजनमेंट हो सकती है, क्योंकि इनको लगता है कि ये पैरासीटामोल, एस्पिरिन नॉर्मल ड्रग हैं, ये लोग, इनसे कुछ नहीं होने वाला, मतलब थोड़ा सा दर्द भी हो जाता है, उनको मालूम नहीं फैटल हो सकता है। आप लोग भी सुनेंगे डेंगू को किसी डॉक्टर ने अच्छे से हैंडल नहीं किया, वो पेशेंट की डेथ हो गई। So these people does not have respect for the life of people. That's why I am like, मैं इमोशन शो नहीं करना चाहता कि एंग्री दिखाना चाहता हूँ खुद को, लेकिन ये बहुत बेकार चीज़ है। जिसके घर में होता है, जिसके छोटे छोटे बच्चे हैं, उनको मालूम पड़ता है कि एक गधे डॉक्टर के एक पैरासीटामोल के गलत प्रिस्क्रिप्शन से कैसे डेथ होती है। आपको पता नहीं होगा यूएस में पैरासीटामोल बैंड है, it is only sold in India. वहाँ पे आइबुप्रोफेन लाइक ड्रग्स चलते हैं, which is also harmful drug, but paracetamol is very much harmful. Still हमारे यहाँ पे धड़ल्ले से न्यूज़ मीडिया चैनल्स पे प्रमोशन कराया जाता है एडवर्टाइजमेंट के थ्रू। ठीक है, वो हमारे पास ऑप्शन नहीं है, लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी कि हम लोग जहर खाते रहेंगे दिन भर। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये चैप्टर आपको बहुत इंपॉर्टेंट, अब जब भी करना है आप लोग इसे अपने दोस्तों में शेयर करना था, सो that कि उन्हें भी अवेयर होते हैं ये डिजीज़ बहुत कॉमन है, क्यों मलेरिया का वैक्सीन नहीं है, इसका रीज़न दूंगा मैं। आप लोग मलेरिया का वैक्सीन कभी नहीं पाओगे अभी, मतलब नियर फ्यूचर में अगर कुछ नई टेक्नोलॉजी है तो ठीक है, क्योंकि इसके मैं रीज़न बताते जाऊंगा। चलते हैं हम लोग स्टार्ट करते हैं। Disease is defined as a condition of disturbed और deranged functioning of one or more organ और ऑर्गन सिस्टम। तो वही आपका डब्ल्यू एच ओ का हेल्थ जो होता है, सोशल, मेंटल और फिजिकल हेल्थ के वेलबींग ना हो। तो इसमें सबसे बड़ा कॉमन डिजीज में जब हम बात करेंगे, यहाँ पे हेल्थ की बात नहीं की जा रही है, यहाँ पे डिजीज की बात की जा रही है, ठीक है, कि ह्यूमन डिजीज क्या होते हैं। तो इसमें आपका ऑर्गन सिस्टम के ऊपर कोई ना कोई बैड इंपैक्ट होता है। Cause due to the infection, defective diet, heredity, सब रिस्पॉन्सिबल है। आपके मॉम डैड रिस्पॉन्सिबल, आपके दादा दादी, नाना नानी रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं, डिफेक्टिव डाइट हो सकता है। लेकिन हम ठहरे पिज्ज़ा गाय वाले, like we will eat pizza but not the dal baati या भाकरा आवर लाइक वो सब नहीं खाएंगे हम, लेकिन हमको पिज़्ज़ा जरूर चल जाएगा। और infection that we can not control, क्योंकि वो सब होता है गवर्नमेंट और पब्लिक उसमें सेफ्टी में आता है सब। लेकिन दो चीज़ तो हम लोग, एक चीज़ तो हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं, दैट इज डिफेक्टिव डाइट और गवर्नमेंट की हेल्थ साइड इन्फेक्शन। हेरिडिटी के लिए तो हायर टेक्नोलॉजी चाहिए रहेगी। फिर भी दो फैक्टर लाइक आप क्लियर कर ले तो सिक्सटी सेवन परसेंट आप लोग को डिजीज नहीं होंगे। Simple as that. All human disease can be broadly categorized into congenital disease and acquired disease. यहाँ पे लोगों को बहुत सारे मिस हैं कि कंजेनाइटल को लोग कम्युनिकेबल से कंपेयर करते हैं, लेकिन आज आपको कंजेनाइटल का मीनिंग समझ जाएगा। Congenital disease are present from the birth, बस हो गया आंसर आपको मिल गया। जो डिजीज बर्थ से मेरे पास है वो कंजेनाइटल है, ठीक है। May be caused by genetic abnormality और मेटाबॉलिक डिसऑर्डर, जो भी रहे, लेकिन मेरे बर्थ से जैसे मेरे ऑर्गन ही जेनेटिक मतलब क्या, मेरे ग्रैंडफादर को भी हार्ट का प्रॉब्लम था, डैड को भी है और मुझे भी हार्ट का प्रॉब्लम आ गया, ठीक है। तो सिमिलरली या दादी को हो सकता है, like my grandmother had the pen in ये डायबिटिक इंसुलिन का था, डायबिटीज़ का जेनेटिक वाला, अच्छा डायबिटीज़ जेनेटिक भी होती है, जेनेटिक वाला डिजीज़ था, तो उसे दादी से आया, फिर डैड में आया, डैड से अगेन मेरे में आया। So those kind of thing possible है। या मेटाबॉलिक डिसऑर्डर मतलब ऑर्गन वेल डेवलप्ड नहीं थे, तो यही बोलते हैं कि प्री मैच्योर बेबी बॉर्न होते हैं ना, तो उनके या तो ऑर्गन वेल डेवलप्ड नहीं होते या तो वीक होते हैं वो लोग, ठीक है। They may be permanent and they were practically incurable. अब कैसे उसे करें, मतलब अब थोड़ी ऑर्गन को, ये आदमी पैदा हुआ था सब नॉर्मल था, तो बीच में थोड़ा सा पतला हो गया तो वापस से उसे मोटा कर सकते हैं, मतलब हेल्दी करवा सकते हैं, लेकिन इसके लिए सोल्यूशंस हैं, ऐसा नहीं कि कंप्लीटली इनक्योर, लेकिन मोस्ट ऑफ टाइम ये इनक्योर नहीं कर सकते, सीधा हार्ट ट्रांसप्लांट करिए, फिर यही सब ऑप्शन रह जाते हैं। However modern research had help to cure some, देखिए आगे वही लिखा है, some inborn disease through gene therapy, जो हम लोग टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़े होंगे, and enzyme replacement therapy, insulin वाला सुने मैं अभी बोला, ऐसा नहीं है कि मैं पहले प्रिज्यूम करके बैठा था एग्जाम्पल को कि मैं आपके लिए ये करूँगा, लेकिन हम लोग सिर्फ एक बार गो थ्रू करते हैं तो मालूम पड़ जाता है कि क्या क्या कंटेंट है इसके अंदर। acquired disease, अब सेकंड टाइप कर रहे हैं हम लोग। Acquired disease develops after the birth and can be divided into communicable and non communicable disease, ठीक है। यहाँ पे कम्युनिकेबल आता है, तो चार्ट कुछ इस तरह से बनता है, इसे क्लियर कर लेने दीजिए एक सेकेंड। वीडियो को आजकल आप लोग लाइक नहीं कर रहे हैं, प्लीज़ आप लोग लाइक करके अपना सपोर्ट दिखाते रहिए, भरपूर सपोर्ट दिखाइए।
ये देखिए कंजेनाइटल और अगेन एक्वायर्ड। एक्वायर्ड में अब दो पार्ट में बटेगा, communicable, communicable and non communicable. ठीक है, कम्युनिकेबल का देखेंगे कि disease which are transmitted from infected person, infected person to another healthy person, either directly और इनडायरेक्टली। डायरेक्ट और इनडायरेक्ट मतलब, डायरेक्ट मतलब क्या, वो वायरस है डायरेक्टली समझिए ये आदमी ने छींक मारी, वायरस मेरे पे आ गया डायरेक्टली। इनडायरेक्टली मतलब कि इसने आ, कुछ किया, किसी फ्लाई के अंदर गया, फ्लाई के अंदर फ्लाई ने मेरे को काटा, आ, फिर मेरे पास आया। तो पहले बैक्टीरिया ने अटैक किसको किया था, फ्लाई को, फ्लाई ने अटैक किया किसको, मुझको। तो ऐसे इनडायरेक्टली होगा। या तो इस पर्सन से बैक्टीरिया ट्रांसफर हुआ या वायरस ट्रांसफर हुआ, ये इन्फेक्टेड पर्सन से ट्रांसफर हुआ किसी फ्लाई के अंदर या किसी इंसेक्ट या पैरासाइट्स के अंदर, फिर उसके से ट्रांसफर हुआ। तो ये इनडायरेक्ट मेथड हुआ कि किसी और की जरूरत पड़ी, are known as a communicable disease और infectious disease. Covid is a communicable disease. Malaria and other disease which are to be studied in this chapter are examples of this type. ठीक है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट नहीं हो रहा है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट हम अलग कर रहे हैं, हम कम्युनिकेबल का एग्जांपल सुने। The disease that can not be transmitted from infected person to healthy person directly और indirectly are known as non communicable, इसलिए नॉन है। लाइक हार्ट की डिजीज, लाइक कैंसर, फिर deficiency disease like vitamin E B की कमी है, तो that those are the non communicable disease. ठीक है, अब कोई क्वेश्चन पूछ सकता है कि अभी मैंने एग्जांपल दिया कि हार्ट वाला जो ट्रांसफर हो रहा है वो तो ऑर्गन का डिजीज है, फिर वो तो, लेकिन वो तो भाई फिर कंजेनाइटल में आ जाएगा ना, that will not become like वो पास हुआ कि डैड से पास हुआ बच्चे को, दैट वो कंजेनाइटल में आएगा। ठीक है, ये याद रखना है। Communicable disease are caused by pathogens like viruses, bacteria, fungi, helminthes and worms. अब यहाँ पे आपके टेंथ और इलेवेंथ की नॉलेज इंपॉर्टेंट हो जाती है, कौन से एनिमल किंगडम के क्लासिफिकेशन की। हम लोग बार बार बोलते थे क्लासरूम्स में भी, प्लस आप लोग को इलेवेंथ के लेक्चर में मैंने बोला कि ये बहुत बेस क्रिएट करते हैं। All disease causing organisms are called pathogens. ठीक है, चलते हैं थोड़ा और आगे।
Many pathogens use another organism, they use another organism, the vector. Organism जिसको यूज करते हैं उसको बोलते हैं वेक्टर, एंड वहीं से आया है vector borne disease. These vectors are actually parasite which are regularly come across. तो हम इनको डेली देखते हैं, जो पैरासाइट जो दूसरे के ऊपर खाना खाते हैं, जैसे कि मच्छर हमारे को खून पीने को आता है। एक्चुअली आप लोग को बताऊं तो चलो नेक्स्ट लेक्चर में ये अभी नहीं एक्सपोज करता हूँ कि, कि कोई कोई हमारे यहाँ पे टर्मिनोलॉजी है जो औरतों के लिए यूज़ होती है, वो बहुत सारी आप लोग पाओगे डिजीज़ से रिलेटेड थी। ऐसा नहीं है कि ये कोई बोलते हैं ना किसी को डी डिफेम करने के लिए, ऐसी ऐसी बता रहा हूँ कि आप लोगों को बताऊंगा तो आपको सुन के अच्छा लगेगा। Parasite is an organism that lives in or on the body of another organism and derives its nutrition from the host. तो ये ऑर्गेनिज्म वेक्टर के बारे में बात कर रहा है, ठीक है। Parasites are of two kind, ectoparasites and endoparasites. तो बेड बग जो आप लोग बेड पे देखते हो जो काट देता है आपको, तो फिर वो वहाँ पे पूरा स्क्रैच और वो से आ जाते हैं वो वाला। एंड प्लाज्मोडियम अ प्रोटोजोन, और उसमें क्या आता है plasmodium endoparasites of the mosquito, vector है जो ट्रांसमिट करता है, and human being. Plasmodium vivax नाम है इसका टोटल पूरा, ठीक है। प्रोटोजोआ है ये। What is protozoa? Protozoa के बारे में आप मुझे बताओगे कमेंट सेक्शन में। तो आज आपके लिए तीन क्वेश्चन हो गए, देखते हैं कितने लोग आंसर करते हैं और कितने गाइज एक ही लोग आंसर करना चलेगा, लेकिन आप लोग एटलीस्ट कमेंट तो कोई तो ये इनिशिएटिव लो कि स्टार्ट करो कमेंट करना, सो दैट कि हम लोग भी अप टू द मार्क रहें और और चीज़ें आप लोग से डिस्कस कर पाएँ, ठीक है। चलो गाइज, तो ये वीडियो ऑलरेडी थर्टी मिनट की हो गई, तो in order to keep it crispy I have to keep it for thirty minutes only. अब नेक्स्ट जो आएगा मलेरिया, ऐसे बहुत सारे डिजीज़ के बारे में ये चैप्टर अब थोड़ा सा यहाँ से आप लोग को रट्टा मारने के लिए ज़रूरत पड़े। कैसे रट्टा मारना पड़ता है, लाइक कि सिम्टम आपको याद करने पड़ते हैं। What is symptom, life cycle, life cycle क्या होता है, फिर उसके बाद सिम्टम्स हो गया, फिर क्योर आपको पता करना होता है, वेरियस क्योर्स होते हैं, और कॉजेटिव एजेंट्स पता करना रहता है कि कॉजेटिव एजेंट्स कौन से। तो ऐसी चीज़ें आपको रटनी होती हैं। You don't go and watch that. अगर आपको ये पूरा पता रहता है तो आप कंपेयर कर पाते हो एक डिजीज़ की सिम्टम को दूसरी प्रकार की, दूसरे टाइप की डिजीज़ से, और वो सब आप उसके अकॉर्डिंग दवा दे पाते हो। So whoever wants to be a good doctor, ये नहीं बोल रहा कि आप मेरा वीडियो देखिए, बिलीव मी, बिलीव मी कि आपको लाइफ में आगे जाके अगर जिसको भी neet का एग्जाम क्लियर करना होगा, ये चैप्टर वापस से आपको कहीं ना कहीं अपने लाइफ में जब आपकी मेडिकल्स के आएंगे तो फिजिकल हेल्थ में आप लोग को पढ़ना ही पड़ेगा ये सब चीज़, ठीक है। तो चलिए होपफुली आप इसी टाइम कर लीजिए, it's never too late to do a good work right now, ठीक है। तो अभी कर लीजिए, बाद में के ऊपर इसके प्रेशर मत डालिए। तो हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे आप लोग को ना कम्युनिकेबल डिजीज़ के साथ, ठीक है गाइस। तो तब तक के लिए bye and have a great and awesome day ahead.